इब्राहिम का वाक़ मशहूर वाक़, लेकिन चौथे इमाम, रिवायतें मशहूर हैं इसलिए मैं रिवायतों की तफसील में नहीं जा रहा। फिर यहां पे नमाज ही की फजीलत आ रही। एक बार सज्जाद नमाज पढ़ रहे हैं, घर में आग लग गई, सारे घर वाले परेशान, खवातीन बच्चों को लेके घर से बाहर बाग में चली गई, जो घर के पीछे बाग है। कनीजे और गुलाम पानी ला ला के आग को ठंडा कर, आग तो ठंडी हो गई। हैरत की आग हर एक के दिल में भड़क उठी। जब घर में वापस आए, देखा आका सज्जाद मुसल्ले पर खड़े थे नमाज आग से पहले और उसी तरह से नमाज पढ़ रहे। और फिर नमाज खत्म करके अजीब जुमला कहा, जैसे ही नमाज खत्म की निगाहें उठाई, जली हुई दीवार, जले हुई खिड़कियां, जले हुए दरवाजे का ये ये सब कैसे जल गए। अब तो हैरत और बढ़ गई घर वालों की कि ये जुमला बता रहा है कि आका सज्जाद को पता ही नहीं चला। एक तो यह है कि नहीं पता चल जाए, लेकिन कहा नहीं हम नमाज नहीं तोड़ेंगे, अल्लाह की नमाज है। जैसे हमें और आपको यह होता, हम नमाज पढ़ रहे हैं, अचानक टीवी में कोई बहुत इंटरेस्टिंग ड्रामा शुरू हो गया, हमने कहा नहीं भाई हमको नमाज पूरी करना है, लेकिन मालूम हो जाता है। यहां तो जुमला बता रहा है पता ही नहीं चला। घबरा के घर वालों ने कहा फर्जंद रसूल, ये इतनी जबरदस्त आग, आपको एहसास तक नहीं हुआ। तो आका सज्जाद का जवाब था कि आखिरत की आग के खौफ और डर ने मेरे दिल से दुनिया की आग का एहसास निकाल दिया। अब यहां भी दो पैगाम है, जैसे मैंने पहले वाक़े में अर्ज किया ना, दो पैगाम थे, यहां भी दो पैगाम। यानी पहला तो जो मेरा असल मौजू, आग में बैठकर इस तरह से वक्त गुजारना जैसे कोई बाग में बैठा, ये इब्राहिम की सुन्नत है ना। इब्राहिम आग में फेंके गए लेकिन इस तरह आराम से बैठे जैसे बाग में बैठे, और दहकते हुए अंगारों के बीच में इस तरह है जैसे कोई महकते हुए फूलों के बीच में। यह है वारिस इब्राहिम। आका हुसैन के लिए हमने कहा सलाम अलैका या वारिस इब्राहिम खलीलुल्लाह, और साबित किया सज्जाद ने, दलील सज्जाद लाए, सबूत सज्जाद लाए। वो उस आग में आराम से बैठे थे और देखो आखिर जो वारिस इब्राहिम है वो इस जलती हुई आग में कितने आराम से बैठा हुआ। और साथ में एक चीज और बता दी, आदम के वाक़े में मैंने कहा ये बता दिया कि नमाज कहते हैं किसे, नमाज उसे कहते हैं कि तुम्हें कुछ और ना करना पड़े, तुम्हारी अपनी नमाज शैतान को भगा दे। यहां एक और पैगाम दे दी, और वो ये कि अगर आखिरत की आग से अपने आप को बचाना है तो खाली जबानी दावे और बातों से काम नहीं चलेगा। लफाजियां करना हर एक को आती हैं, तुम्हें इस नमाज को कायम करना।
वाकया मजीद आगे बढ़ता, शाम का वक्त है, घर वाले, घर के पीछे जो बाग था, मेरे मौला का घर, उसके साथ एक बाग था। देखिए शहर मदीना में शहजादी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का हुजरा बहुत मशहूर, छोटा सा हुजरा, उसके साथ भी बाग था। जो आप अक्सर सुनते हैं ना कि शहजादी कुएं से पानी भर के लाती थी, तो क्या समझते हैं आप कि वो घर से निकल के मजमा आम में मर्दों के बीच में पानी की मश्क लेके जाती हैं, कहीं बाहर कुआं है वहां कुएं से पानी भर के वापस आती हैं? नहीं, उस छोटे से हुजरे में कुआं भी था और बाग भी था। बल्कि अगर आज आप भी इंटरनेट पे जाए, आज भी इंटरनेट पे जाइए और यूट्यूब पे जाके मसलन आप टाइप करें ओल्डेस्ट पिक्चर ऑफ मदीना या ओल्डेस्ट पिक्चर ऑफ मस्जिद नबवी, तो जो तस्वीर आएगी हरे गुंबद की, जरा पीछे से आपको उसके अंदर खजूर का दरख्त और एक छोटा सा बाग भी नजर आएगा। ये वही शहजादी के हुजरे के साथ। तो अरब के रहने का तरीका यही था कि यार घर के साथ चाहे छोटा सा हुजरा क्यों ना हो, बाग जरूरी। मौला सज्जाद उसी बाग में नमाज पढ़ रहे हैं, जो दिन और रात में मिला के हजार रकत नमाज पढ़े तो आपको हर वक्त और हर कैफियत में वो नमाज के आलम में मिले। घर में हो तो नमाज, बाग में हो तो नमाज, सुबह का वक्त हो नमाज, शाम का वक्त हो तो नमाज, नमाज पढ़ रहे हैं। और घर वाले भी, हिजाब अपनी जगह है, लेकिन उस हिजाब के साथ घर वालों फ्रेश एयर, ताज़ा हवा, बहुत सारी चीजें, तो एक बहुत बड़ा मौजू बन जाए। वो भी बाग में बैठे, अपना ही बाग है, कोई उसमें नामहरम नहीं। और आका सज्जाद का वारिस मेरा पांचवा इमाम बाग में खेल रहा, माँ भी साथ है, और माँ कोई मामूली माँ नहीं है, इतनी अजीम शख्सियत कि जिसके जरिए से अल्लाह ने मरजल बहरैन यल्तकियान यखरुजु मिनहुल लूलू वल मरजान, लूलू और मरजान जो निकले इनको दोबारा मिला दिया था पांचवें इमाम ने। पांचवा इमाम हुसैन का बेटा है और उसकी माँ कौन है? हसन की बेटी। तो वो बहुत अजीम खातून है, लेकिन वक्त आज इतना नहीं हो सकता, कोई अशरा होता या खमसा होता तो अलग बात। खेलते खेलते पांचवें इमाम कुएं में गिर पड़े। हर बाग में कुआं लाजिम। माँ ने फरियाद की, ये फितरत है जो अल्लाह ने माँ में रखी है। हसन मुज्तबा की बेटी है, बड़ी साहिब फजीलत बेटी है, लेकिन माँ है ना, फरियाद की।
तो चौथा इमाम नमाज के आलम में मशगूल है, नमाज एक लम्हे के लिए तवज्जो न हटाई, नमाज खत्म की और उसके बाद हाथ बढ़ाया तो कुएं का पानी खुद नीचे से बुलंद होके ऊपर मुंडेर तक आया। जैसे कोई किसी को तोहफा पेश करता है ना, कोई किसी को हाथों में रख के हदिया पेश करता है ना, उस पानी ने उठा के ये पांचवा इमाम चौथे इमाम के हवाले किया। और चौथे इमाम ने बच्चे को मां की गोद में दे के जुमला कहा कि अगर मैं अपनी तवज्जो नमाज से हटा लेता तो मेरा परवरदिगार अपनी तवज्जो मेरी औलाद से हटा लेता। मैंने उसकी इबादत में तवज्जो लगाई तो उसने मेरी मामलात में तवज्जो दी। ये नमाज है। जब आप अल्लाह की तरफ नमाज की शक्ल में तवज्जो करते हैं तो अल्लाह कहता है तुमने मेरी तरफ तवज्जो की, अब तुम्हारे सारे मामलात मेरे हाथ में, मैं उसको संवार दूंगा।